आलो गोवी की सबजी तो आपने बहुत तरीके की ट्राइ की होंगी आप एक बार इस वाले आलो गोवी के रेस्पी को जरूर ट्राइ करें ये सबजी आपको सबसे ज़्यादा पसंद आएगी तो चलिए आज की मज़ेदार आलो गोवी की रेस्पी को शुरू करते हैं और वीडियो पसंद आये तो लाइक करना बिल्कूल न भूले अगर आपको मेरे रेस्पी पसंद आये तो चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल लाइकन पे जरूर क्लिक करें उससे मेरे वीडियो के सारे नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेंगे आलो गोवी मसाला बनाने के लिए सबसे पहले हम एक बरतन में पानी करम करेंगे और उसके बाद हम इसमें ये कटे हुई गोवी डाल देंगे तो गोवी को मैंने पहले से धो के रखा है, यह गोवी डाल दे इसमें, फिर हम इसमें आधी छोटी चमबस नमक डाल देंगे, इसके बाद हम इसमें एक उबाल आने का वेट करेंगे, इसी क्या होगा कि अगर गोवी में कीडे रहेंगे तो वो मर जाएंगे या फिर निकल ज आएंगे तो जैसे ही पानी में वाल आ जाये गैस को बंद करें और उसके बाद इसे चान ले चान की इसे अलग रख देंगे तब तक हम सबजी बनाने का प्रोसेस में चलते हैं तो एक पैन में हम 2-3 चमबस तेल गरम करेंगे और इसके बाद हम इसमें ये गोवी डाल देंग तो गोवी डाल तक पैन को साइड से कवर कर दें क्योंकि गोवी में पानी रहता है और गरम तेल के कॉंटेक्ट में आते ही तेल के छीटे आएंगे तो पैन को ऐसे साइड से कवर कर दें जिस साइड आप खड़े हैं उसके बाद इसे हम 3-4 मिनट तक मीडियम फ्लेम पे फ पैन को पार्शिली कवर करें पांच मिनट वाद हम देखेंगे कि यहां पर गोवी जो है वो थोड़ी से ब्राउन हो चुकी है मतलब गोवी हमारा अच्छे से भुन गया है तो हम इस गोवी को निकाल लेते हैं तो यहां पर यह सारे गोवी को मैंने निकाल लिया है अब हम सेम पैन में वापस दो चमल तेल डालेंगे और उसके बाद दो मीडियम साइज के आलू को काटके इसमें फ्राई कर लेंगे तो आलू को मैंने दो के काटके रखा है पहले से यहां पर आलू डाल दे और जैसे हमने गोवी को फ्राई किया है वैसे ही आलू को फ्राई करके तो जब तक आलू फ्राई हो रहा है तब तक हम क्या करेंगे कि एक मसाला बना लेते हैं, तो इसे cover कर देती हूँ, और mixer jar में हम एक चमज धनिया ले लेंगे एक चमज जीरा ले लेंगे एक चोथाई छोटा चमज काली मिर्च या फिर काली मिर्च का पाउडर एक मीडियम साइज का प्याजा से कटा हुआ ले ले इसके बाद हम इसमें डालेंगे ये अद्रक, लहसुन और हरी मिर्च तो यहाँ पे दो इंच द्रक डाल दे, दो हरी मिर्च और आठ से दस लहसुन की कलिया डाल दे इसमें हम थोड़ा सा पानी डाल देंगे और जार का ढखकन बन करके हम इसका एक पेस्ट बना लेंगे तो यहाँ पे मैंने इसे blend कर लिया है तो यह हमारी सब्जी का मसाला ready है अब हम चलते हैं वापस पैन की तरफ जहाँ पे हमने आलू को fry होने के लिए रखा था तो यहाँ पे आलू का कलर भी golden brown ना चुका है तो हम क्या करेंगे आलू को भी निकाल लेते हैं जैसे हमने गुवी को निकाला था तो हमने मसाला पहले से बना के रखा है आलू को भी हमने fry कर लिया है अब हम चलते हैं फाइनल प्रॉसेस में जहाँ पे सब्जी का मसाला बनाएंगे तो यहाँ पे सेम पैन में थोड़ा सा तेल वापस जालेंगे तेल इसमें ऑफशनल है जैसे ही तेल गरम हो जाएगा पका लेंगे ताकि इनका जो फ्लेवर है वो तेल में आ जाए फिर हम इसमें 3 मीडियम साइच के प्यास डाल देंगे तो प्यास को मैंने ऐसे लंबे स्लाइस में काटा है इस सबजी में प्यास ज्यादा अच्छा लगता है इसलिए मैं सजेस्ट करूंगे कि प्यास ब्राउन दीख रहा है यहाँ पे आप देख सकते हैं तो अब हम इसमें मसाले डालेंगे तो मसाला डालने से पहले गयास का फ्लेम लोग कर दें और उसके बाद हम इसमें आधी छोटी चमच हल्दी पाउडर डाल देंगे दो छोटी चमच हम लाल मिर्च का पाउडर डाल देंगे मैं यहाँ पे काश्मेरी लाल मिर्च यूज़ कर रही हूँ इन दोनों को अच्छे से मिला दे हल्दी और लाल मिर्च गरम तेल में डालने से सबजी का कलर जो है वो बहुत अच्छा आता है लेकिन ध्यान रहे कि तेल अगर बहुत जादा गरम है तो हल्दी और लाल मिर्च जल जाएगा इसलिए तेल का टंपरेचर कम रखे अब हम इसमें ये पिसा हुआ मसाला डाल देंगे तो यहाँ पे थोड़ा सा पानी डाल के और इसे एक बार वापस ऐसे मिला देंगे अब हम इसमें डाल देंगे तमाटर तो आप चाहे तो तमाटर की प्यूरी यूज़ करें या फिर बारी कटावा तमाटर डाल दें मैंने यहाँ पे दो मीडियम साइज के टमाटर को काट के डाल दिया है फिर हम इसमें नमक डाल देंगे तो नमक मैं पुरा यहीं पे डाल देती हूँ जितना सब्जी में यूज होगा आप चाहें तो नमक बाद में आड़ कर सकते हैं मिलादे से नमक डालने से टमाटर जो है वो जल्दी पक जाएगा तो पैन को कवर किया मैंने और 5 मिनट और पकाएंगे और यहाँ पे टमाटर जो है वो सौफ्ट हो चुके है मसाला हमारा रेडी हो चुका है यह आप देख सकते हैं तो यह हमारा पॉर्फिक्ट मसाला जो है वो रेडी है सबजी के लिए तो अब हम इसमें फ्राई किया हुआ यह आलू और गोवी डाल देंगे तो पहले हम अच्छे से मसाला को भूल लेंगे उसके बाद यह आलू गोवी डालेंगे फिर पानी डालके हम इसे पका लेंगे तो यहाँ पे यह आलू गोवी डाल दिया मैंने आलोगोवी डालने के बाद गैस का फ्लेम हाई कर दे और इसके बाद एक से दो मिनट इसे हम हाई फ्लेम पे भूल लेंगे मसालों के साथ आलो गुवी की सबजी आपने बहुत तरीके की बनाई होगी आप एक बार इस तरीके से आलो गुवी बनाई है ये सबजी आपको बहुत पसंद आएगा तो यहाँ पे मैंने आलो गुवी को मसालों के साथ भून लिया है इसके बाद हम इसमें पानी डाल देंगी तो 2 कप के करीब हम इसमे पानी डाल देंगे अगर आपको सुखी सब्जी चाहए तो पानी आधा कपी डाले और इसके बाद 5 मिनट लोय फ्लिम पे पकाए लेकिन अगर आपको ग्रिवी वाली चाहए तो आप ऐसे पानी डाल दे और इसके बाद हम इसे ठक के 10 मिनट लो फ्लेम पे पकाएंगे या फिर तब तक पकाएं जब तक कि आलो को भी जो है वो अच्छे से पक नहीं जाएं तो गैस का फ्लेम लो किया मैंने नमक हम इसमें नहीं डालेंगे नमक हमने पहले ही डाला है तो यहाँ पे 10 मिनट हो चुके हैं और यह हमारी सबजी जो है वो बहुत ही colorful दिख रही है तो gravy की thickness जो है वो gas off करने के बाद और भी ज़्यादा गाड़ी होगी इसलिए हम इससे ज़्यादा यहाँ पे नहीं पकाएंगे आलो को एक बार चेक कर ले तो यहाँ पे आदू एकदम perfect पका हुआ है यह आप देख सकते हैं तो last में हम क्या करेंगे कि यहाँ पे इसके उपर थोड़ा सा धन्यापत्ता डाल देंगे इससे टेस्ट बहुत अच्छा हैगा और इसके बाद जो magic trick है जो इस सबजी के स्वात को दुगना कर देगा वो है घी तो गैस बंद कर दे और उसके बाद एक चमच घी इसके उपर डाल दे इससे सबजी बहुत ही टेस्टी बनेगी लेकिन अगर आपको नहीं घी पसंद है तो आप घी को skip कर सकते हैं धक के इसे पांच मिनट छोड़ दे पांच मिनट बाद हम धक कर नटाएंगे और ये हमारी मज़िदार आलू गोवी की सबजी जो है वो रेडी हो चुकी है तो अब हम चलते हैं से सर्फ करने का प्रासेस में तो सर्फ करने के लिए आप इसे एक सर्विंग टेट में निकाल ले और यहां पर आप देख सकते हैं कि सबजी कितना कलरफूल दिख रहा है आप इस सबजी को रोटी के साथ खाए, राइस के साथ खाए या फिर पराटे के साथ काए, पूरी के साथ काए, सब के साथ ही बहुत अच्छा लगता है तो ये हमारी आलो गोबी की मज़िदार सबजी जो है वो रेडी हो चुकी है आप एक बार इस रेसिपी को जरूर ट्राई करें, ये सबजी आपको बहुत पसंद आएगी तो लास्ट में आप चाहें तो इसके उपर धन्या बता है या फिर ऐसे हरी मिर्च का टिवी डालके आप इसे गर्मा गर्म सर्फ करें अगर आज की रेस्पी आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज आप मेरे वीडियो के नीचे लाइक का बटन क्लिक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले